खापरखेड़ा वार्ड नंबर दो में 5 मार्च की रात करीब साढ़े दस बजे माउजर से दो गोलियां चलाई गई। इसमें से एक गोली नीचे टाइल्स पर टकराकर 24 वर्षीय शुभम उइके नामक युवक के दाहिने पैर की जांघ पर जा लगी, जिसमें शुभम गंभीर चोटिल हो गया था। इस वजह से खापरखेड़ा इलाके में दहशत फैल गई। मिली जानकारी के अनुसार खापरखेड़ा पुलिस तीन आरोपियों की तलाश में थी। मोबाइल लोकेशन के आधार पर खापरखेड़ा पुलिस को जानकारी मिली कि एक आरोपी नवी मुंबई के एरोली इलाके के एक मकान में रह रहा है। प्राप्त सूचना के आधार पर पुलिस अधीक्षक हर्ष पोद्दार, उपविभागीय पुलिस अधीक्षक संतोष गायकवाड़, खापरखेड़ा थानेदार धनाजी जड़के के मार्गदर्शन में डीबी स्क्वाड के police constable Praful Rathod, Shailesh Yadav, police नायक राजू भोयर, मुकेश वाघाड़े, राजकुमार सातुर, महिला पुलिस नायक कविता गोंडाने ने अपराधी सूरज कावले उम्र 25, साहिल बोगड़े उम्र 22 और पीयूष वाहने उम्र 28 साल को एरोली नवी मुंबई से हिरासत में लिया है और गिरफ्तार कर लिया गया। आरोपियों को सावनेर कोर्ट में पेश किया गया है, जहां उन्हें सात दिन के पीसीआर दी गई है। सूरज को देशी माउजर कहां से मिला, किसने बेचा, देसी माउजर बेचने वाला कौन है, कितने माउजर है, वे किसके हैं, वह किस गिरोह में शामिल होने के लिए मुंबई गया था, इस सवाल का जवाब पुलिस की जांच के सामने आने की संभावना है। खास बात यह है कि सूरज ने किशोरावस्था से ही अपराध की दुनिया में कदम रख दिया। वह डॉन बनने का सपना देखता था। सूरज पर nagpur में कई गंभीर अपराध दर्ज है। सूरज हाल ही में चार साल की सजा काटने के बाद जमानत पर रिहा हुआ था। सूरज ने 30 दिन पहले पारशिवनी के शाहरुख को चालीस हजार रुपए में एक देसी माउजर बेचा था। ऐसा 11 मार्च को गिरफ्तार होने के बाद शाहरुख ने पुलिस के सामने कबूल किया। नागरिकों के बीच यह चर्चा का विषय बन गया है कि क्या खापरखेड़ा और आसपास का क्षेत्र देसी कट्टे देसी माउजर की खरीद फरोख्त का केंद्र तो नहीं बन गया। लेकिन अभी तक बेचने वाला कौन है, कहां से आते हैं, इसका पता आज तक नहीं चल पाया। लेकिन पुलिस प्रशासन द्वारा इस विषय को गंभीरता से लेते हुए जल्द से जल्द इन गिरोह का पता लगाया जाए और इन सभी को सलाखों के पीछे डाला जाए, ऐसी मांग अब आम नागरिकों द्वारा होने लगी है। INBCN NEWS के लिए खापरखेड़ा से संवाददाता मयूर तिरपुड़े की रिपोर्ट।